चलिए प्रैक्टिस सेट आपका बिहार ssc इंटर स्तरीय का प्रैक्टिस सेट ग्यारहवां आपको समापन करेंगे। और कैसा लगता है और अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक कीजिए। प्रैक्टिस सेट टेन का आप अभी तक नहीं देखे हैं तो देख लीजिए, और जब तक आप नहीं देखिएगा तो ग्यारहवां प्रैक्टिस सेट देखने में मज़ा नहीं आएगा मेरे दोस्त। और अगर ऐसे स्लो अगर देखें तो मैं दो दिन बाद डालूंगा, क्या करूं, लेकिन आप सपोर्ट करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं और वॉचिंग करते हैं तो अच्छा लगता है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक करें और वॉचिंग ज़रूर करें, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। चलिए पहला प्रश्न आपके सामने है। पहला प्रश्न का जवाब देंगे कि बताइएगा किस वाद में उच्चतम न्यायालय में यह व्यवस्था दी गई है कि प्रस्तावना संविधान का एक भाग है। बताइएगा किस में। आपके सामने चार ऑप्शन है। जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी दिया है केशवानंद भारतीवाद, उन्होंने सही जवाब दिया है। ओके, तो चलिए आगे की ओर चलते हैं। इसका थोड़ा सा डिटेल बता देता हूँ, डिटेल नहीं बताया था। ये जो केशवानंद जो आप आंसर लगाए वो सही है। इसका डिटेल में है कि कब आया था, आता है तो उन्नीस सौ तिहत्तर में, ठीक है। बस इतना है, जानकारी रखें, ज़्यादा नहीं। चलिएगा आगे चलेंगे। बताइएगा दूसरा प्रश्न का जवाब देंगे। दूसरा प्रश्न बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्यों राज्यों के पुनर्गठन से संबंधित नहीं है। पुनर्गठन राज्य से संबंधित नहीं है, ये बताइए कौन सा नहीं है, कौन सा आयोग जो है बताइए राज्यों के पुनः पुनर्गठन से संबंधित नहीं है, ये बताएंगे। दूसरा प्रश्न का जवाब देंगे। तो याद रखिए राज्य मन्नार समिति, राज्य मन्नार समिति जो है आपका नहीं है, याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर सी याद रखेंगे, जिन्होंने लगाए हैं उन्होंने सही जवाब लगाए हैं। चलिएगा आगे की ओर चलेंगे। चलेगा तीसरा प्रश्न का जवाब दीजिएगा, फटाफट जवाब दीजिएगा मेरे दोस्त। भारतीय संविधान में किस आधार पर अल्पसंख्यकों का निर्धारण किया गया है? अल्पसंख्यकों का निर्धारण किया गया है किस आधार पर, ये बताएंगे। तीसरा प्रश्न का जवाब जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी दिया है भाषाई एवं धार्मिक, उन्होंने सही जवाब दिया है, ठीक है। आगे की ओर चलेंगे। देखिए संविधान संशोधन से फिर प्रश्न, इसको जरूरी है करवाना लगता है। देखिए पहला वीडियो मैंने डाला है, देखे होंगे तो देख लीजिएगा, नहीं तो दूसरा वीडियो भी आ रहा है। किस संविधान संशोधन के द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार से हटाकर विधि विधि अधिकारी बना गया है, बनाया गया है, विधि अधिकारी में बनाया गया है, ये बनाइएगा। तो मूल अधिकार से हटाने गया, हटाया गया है संपत्ति का अधिकार, तो अब तो मूल अधिकार छः हो गए, ये तो आपको पता है। तो बताइएगा इसका आंसर का जवाब दीजिएगा। तो चौवालीसवें संविधान संशोधन के तहत, याद रखिएगा, तो चौवालीसवें संविधान संशोधन के तहत हटाया गया है, याद रखेंगे। अब याद रखिएगा चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 आया था, याद रखिएगा। बयालीसवां संविधान संशोधन 1967 है, याद रखेंगे। तो मूल अधिकार अब छः हो गए हैं, याद रखेंगे, ठीक है। ज़्यादा डिटेल बाद में।
चलेंगे पांचवा प्रश्न की ओर चलेंगे। पांचवा प्रश्न है कि किसी राज्य में, किस राज्य में, किसी राज्य में अधिकतम कितने समय अवधि तक राष्ट्रपति शासन लागू कर सकता है? बताइएगा, बहुत ही इजी प्रश्न है। कितने समय तक का शासन लागू कर सकता है? तो आप जानते हैं तीन वर्ष के लिए, तीन वर्ष के लिए राष्ट्रपति शासन समय अवधि मतलब तीन वर्ष तक राष्ट्रपति शासन लगा सकता है, याद रखेंगे। अब अगर आपको और छः महीने तक आपको जल्द से जल्द छः महीने के अंतराल आपको ये पद पे किसी को भरना रहता है, याद रखिएगा, जब तक राष्ट्रपति शासन है, ऐसा नियम है। चलेंगे, बाद में बताएंगे और डिटेल। राष्ट्रपति किसी मामले में सर्वोच्च न्यायालय से सलाह ले सकता है, इसका उल्लेख किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद का अगर वीडियो नहीं देखे मेरे दोस्त तो ज़रूर देख लेंगे, क्योंकि अनुच्छेद का वीडियो मैंने महामैराथन कहने का मतलब वीडियो सारा बना दिया है, part two, part one, part two करके, ठीक है। एक चालीस मिनट का होगा, एक पंद्रह से बीस मिनट का होगा, तो ज़रूर कर लेंगे। तो राष्ट्रपति किसी मामले में सर्वोच्च न्यायालय से सलाह ले सकता है, इसका उल्लेख किस अनुच्छेद में है, बताएंगे। तो अनुच्छेद याद रखिएगा, अनुच्छेद अगर आपने ऑप्शन नंबर डी दिया है, अनुच्छेद 143, आप आंसर सही दिए हैं, याद रखिएगा, सलाह ले सकता है, याद रखिएगा। चलिएगा सातवां प्रश्न का जवाब देंगे। सातवां प्रश्न आपके सामने है कि किस राज्य में पंचायतों के निर्वाचन की तिथि की घोषणा कौन करता है? बताएंगे, किस राज्य में पंचायतों के निर्वाचन की तिथि की घोषणा कौन करता है, ये जवाब देंगे। आपके सामने चार ऑप्शन है, जवाब देंगे। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी राज्य के निर्वाचन आयोग करते हैं, ये ध्यान रखिएगा, राज्य के निर्वाचन आयोग करते हैं। इसका अगर अनुच्छेद की बात करें तो दो सौ तैंतालीस के तैंतालीस के के में आएगा, याद रखिएगा, ये चर्चा होता है। अनुच्छेद जरूर करिएगा, ये मैं बार बार बोल रहा हूँ, ठीक है, जरूर देख लीजिए। आठवां प्रश्न का जवाब देंगे। आठवां प्रश्न आपके सामने है कि निम्नलिखित में से कौन सा संघ सूची का विषय नहीं है? संघ सूची का विषय नहीं है, ये बताइए कौन सा जो है संघ सूची का नहीं है, राज्य सूची का है, यही कहने का मतलब है। तो इसमें से कौन सा नहीं है? तो जिन्होंने आठवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी पुलिस दिया है, उन्होंने सही जवाब दिया है, क्योंकि संघ सूची का नहीं है, क्योंकि ये राज्य सूची का है। जैसे दिल्ली पुलिस, बिहार पुलिस, आप बिहार दरोगा, ये सब सारे जो आते हैं आपका राज्य सूची में आता है, ठीक है। भारत की रक्षा, ये सब जो है, रेल एवं राष्ट्रीय राजमार्ग, ये सब जनगणना, ये सब जो है आपका दोनों में आता है, याद रखेंगे। चलेंगे आगे की ओर, चलिएगा आगे चलिएगा। नौ प्रश्न का जवाब देंगे। प्लासी के युद्ध के बाद बंगाल में किस नवाब के दरबार में अंग्रेज रेजी रेजिडेंट नियुक्त किए गए? बताइएगा, प्लासी के युद्ध के बाद बंगाल के किस नवाब के जो है दरबार में अंग्रेजी रेजिमेंट रेजिडेंट नियुक्त किए गए? बताइएगा किसके दरबार में, प्लासी के युद्ध के बाद। बताइएगा, नौवें प्रश्न का जवाब देंगे। तो जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी दिया है उन्होंने सही दिया है, ल्यूक, ल्यूक स्क्राफ्टन। याद रखिएगा ल्यूक स्क्राफ्टन ने जवाब दिया है। याद रखिएगा। दसवें प्रश्न का जवाब देंगे। दसवां प्रश्न का जवाब देंगे, अंग्रेजों द्वारा पे, पेशवा प्रथा, याद रखिएगा अंग्रेजों द्वारा पेशवा प्रथा किस पेशवा के काल में समाप्त कर दी गई? बताइएगा किस पेशवा के काल में समाप्त कर दी गई है। दसवां प्रश्न का जवाब देंगे। तो याद रखिएगा दसवां प्रश्न का जवाब देंगे तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए जिन्होंने दिया है बाजीराव द्वितीय, उसके समय में समाप्त कर दिया गया था। याद रखेंगे। ये आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था, ठीक है, आंग्ल और मराठा, आंग्ल और मराठा युद्ध हुआ था, ठीक है, मराठा युद्ध हुआ था, कब हुआ था? तो याद देखिए 1817 से 1818 में ईस्वी में, तो याद रखिएगा। और ऐसे पीडीएफ में जानकारी मिल जाएगी, ठीक है, क्योंकि मैं चाह रहा हूँ आज सिर्फ मैं MCQ करवाऊँ अब आप आंसर दें, ठीक है। तो चलिए जवाब दीजिए, किस अधिनियम द्वारा गवर्नर जनरल के मुख्य सेनापति तथा गवर्नर जनरल दोनों को शक्तियाँ प्रदान की गई है? बताइएगा किस संविधान द्वारा गवर्नर जनरल को मुख्य सेनापति तथा गवर्नर जनरल दोनों की शक्तियाँ प्रदान की गई है? बताइएगा, जवाब दीजिएगा। ग्यारहवां प्रश्न का जवाब दीजिएगा मेरे दोस्त। तो याद याद रखिएगा जिन्होंने ऑप्शन नंबर डी दिया है उन्होंने सही जवाब दिया है। 1786 का अधिनियम था जिन्होंने मुख्य सेनापति तथा गवर्नर जनरल दोनों की शक्ति प्रदान की गई थी, ठीक है, याद रखेंगे। चलिएगा आगे, पीडीएफ में आप थोड़ी जानकारी ले लीजिएगा, आपको पीडीएफ अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है। सूची वन सूची टू का सही मिलान करिएगा, संस्था और संस्थापक, ठीक है, संस्था और संस्थापक की बात करता है। तो संस्था और संस्थापक में अगर देखा जाए ऑप्शन नंबर ए बताइएगा क्या है, डिप्रेस्ड क्लास मिशन सोसाइटी की स्थापना कौन किया था, संस्थापक कौन है ये बताइएगा। तो याद देखिएगा इसकी जो है थोड़ा डिटेल जान लीजिए, मुंबई में स्थान है, इसका स्थापना करने वाले बी आर जो हैं शिंदे हैं। बी आर शिंदे कहाँ हैं? तो बी आर शिंदे दो हैं, या देखिए एक ये यहाँ है। इसका डेट अगर पूछते तो याद देखिए 1906 में, ठीक है, 1906 में। तो याद देखिएगा ए का दो है, ए का दो सिर्फ यहाँ आपका है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी दो ही है जो कि बी का दो है। तो चलिए इसे थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं, आपको डी का ऑप्शन सही दिखेगा, है ना। तो ए का दो है, ठीक है, याद रखिएगा, याद रखेंगे। एक है all India depressed depressed class association की स्थापना जो है कौन किए थे, संस्थापक कौन है? तो याद रखिएगा महात्मा गांधी। तो जिन्होंने चार दिया है, बी का चार दिया है, उन्होंने सही दिया है। तो महात्मा गांधी कब किए थे? तो नाइनटीन फिफ्टी, नाइनटीन ट्वेंटी में, या देखिए उन्नीस सौ, सॉरी, उन्नीस सौ बत्तीस में, सॉरी, सॉरी मेरे दोस्त, 1932 में, ठीक है। और बत्तीस में किए थे तो कहाँ किए थे? तो ये भी मुंबई में किए थे, याद रखिएगा। तो दो का चार, तो याद रखिएगा यही है बस, ये तो कट गए, सी और ए कट गए, बी और डी में आंसर देना है, ठीक है। तो दो का चार, तो जिनमें दो का चार है, बी का चार है, उन्होंने सही जवाब दिया है, तो ऑप्शन नंबर डी जिनका होगा उनका सही होगा, है ना, यहीं छट गया। तो लेकिन सी का एक है, तो बताइए the all India depressed class federation कौन है? तो याद रखिए भीमराव अंबेडकर। इन्होंने कब स्थापना किया? तो 1920 में, याद रखिए 1920 में किया था। याद रखिएगा कहाँ? तो मुंबई में ही किए थे। याद रखिएगा तीनों मुंबई में, चारों मुंबई में है एक तरह से। सत्य शोध समाज का ज्योतिबा फूले थे तीसरा, याद रखिएगा ये भी मुंबई में किए थे। कब किए थे? तो याद रखिएगा इनका आता है अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में आता है, ठीक है, याद रखिएगा। अब इस इसलिए मैंने ये डेट समझाया क्योंकि अगर पूछ दिया डेट के अनुसार बताइए, काल अनुक्रम सजाइए तो कैसे सजाते, तो इसलिए ज़रूरी था, ठीक है। चलेंगे आपके ओर चलेंगे, चलिएगा तेरहवां प्रश्न का जवाब देंगे। तेरहवां प्रश्न है, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 के अध्यक्ष निम्न में कौन, निम्न में से कौन थे? बताइएगा, बताइएगा विश्वविद्यालय अधिनियम जो 1904 के अध्यक्ष हुए थे उसका बताइएगा क्या है, बताइएगा। तेरहवां प्रश्न का आंसर का जवाब देंगे। जिन्होंने option number B sir Tom Rowley दिए हैं उन्होंने सही जवाब दिए हैं। चौदहवां प्रश्न का जवाब दीजिए, न लगान न टैक्स अभियान सब सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान कांग्रेस ने कहाँ चलाया था? बताइएगा। न लगान न टैक्स, बताइएगा कहाँ चलाया था ये बताइएगा। चौदहवां प्रश्न का आंसर का जवाब देंगे मेरे दोस्त, चौदहवां प्रश्न का आंसर का जवाब देंगे तो बताइएगा कहाँ चलाया था। तो याद रखिएगा संयुक्त प्रांत में, याद रखिएगा संयुक्त प्रांत में ऑप्शन नंबर डी जिन्होंने दिया उन्होंने सही जवाब दिया है। याद रखिएगा किसके तहत चलाया गया, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान चलाया गया था, किसके अनुसार? तो कांग्रेस के, याद रखिएगा। पंद्रहवां प्रश्न का जवाब देंगे, मंगल पांडे ने, मंगल पांडे ने चर्बी वाले कारतूस के कार, कारतूस जो है, कारतूस जो होते हैं के प्रयोग के विरोध में किसे अपनी गोली का शिकार बनाया? बताइए किसे अपनी गोली का शिकार बनाया था, किसे मार दिया था ये बताइए। मंगल पांडे ने, बताइएगा, अपने, अपने ही बंदूक से मार दिया था, गोली से। बताइएगा किसे मारा थे, मतलब मंगल पांडे जी ने किसे मारे थे ये बताइए। तो याद रखिएगा सर्जेंट ह्यूरमन, सर्जेंट ह्यूरे, ह्यूरसन, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी जिन्होंने लगाया उन्होंने सही दिया, ह्यूरसन, याद रखिएगा अंग्रेजी नाम है, ठीक है, याद रखेंगे। आगे की ओर चलेंगे, सोलहवां प्रश्न का जवाब देंगे। सोलहवां प्रश्न है कि निम्न में से किसकी रचना हर्ष ने नहीं की थी? हर्ष ने नहीं की थी, बताइएगा किसकी रचना जो है हर्ष ने नहीं की थी। तो याद रखिएगा हर्ष चरिता की नहीं की थी, अपना ही खुद नहीं किए थे, याद रखिएगा।
सत्रहवां प्रश्न का जवाब देंगे। सत्रहवां प्रश्न का जवाब दीजिए, भारतीय आक्रमण, भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम तुर्की मुस्लिम कौन था? बताइए तुर्की मुस्लिम कौन था? तो आप जानते हैं तुर्की मुस्लिम कौन था, बताएंगे। तो याद रखिएगा जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी दिया सुबुक्तगीन, उन्होंने सही जवाब दिया। सुबुक्तगीन जो था, याद रखिएगा भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम मुस्लिम अगर पूछे तो मोहम्मद बिन कासिम था, याद रखिएगा। लेकिन तुर्की मुस्लिम पूछ दे तो सु-, सुबुक्तगीन बोलिएगा, ठीक है। अगर प्रथम मुस्लिम पूछ देता तो आप यहाँ देखते मोहम्मद बिन कासिम होता। आक्रमण करने वाला प्रथम मुस्लिम पूछता, वो भी अगर अरबी अगर होता तब हो जाता, लेकिन तुर्की पूछ दिया तो आपको ऑप्शन नंबर बी होगा। क्लियर हो गए, इसमें कोई डाउट नहीं होनी चाहिए आपको, है ना। चलिएगा, हम जानते हैं कि ये पे सवाल उठता इसलिए मैंने बता दिया। चचनामा अली अहमद द्वारा, चचनामा अली अहमद द्वारा अरबी भाषा में लिखित एक प्रमुख ग्रंथ है, ठीक है, जिसमें मुख्य रूप से वर्णन किया गया है, ठीक है, वर्णन किया गया है। बताइए वो कैसा है। आपके सामने चार ऑप्शन है मेरे दोस्त, जवाब देंगे। चार ऑप्शन को पढ़िए और जवाब दीजिए। बताइए, आपके सामने टाइम है, जवाब दे सकते हैं। तो याद रखिएगा, आप सोच के देखिए, वर्णन किया गया है तो याद रखिए अरबों द्वारा सिंध विजय का वर्णन ही करेगा, कभी तो नहीं करेगा। तो ईरान के इतिहास का, महमूद गजनवी के जीवन वृत्तांत, ऐसा तो नहीं करेगा। अब अली अहमद द्वारा अरबी भाषा की बात है, चचनामा अली, तो याद रखिए अपने अरबी, अरबी सिंध विजय का ही ज़्यादा करेगा। तो ऑप्शन नंबर डी जिन्होंने जवाब दिया उन्होंने सही जवाब दिया, ठीक है। उन्नीसवां प्रश्न का जवाब दीजिए, मजहर रूल हक ने दी मदरलैंड नामक अखबार का प्रकाशन किया। बताइएगा, मजहर रूल हक ने दी मदरलैंड नामक अखबार का प्रकाशन किया। बताएंगे प्रकाशन किया है, जवाब देंगे। उन्नीसवां प्रश्न का जवाब देंगे तो जिन्होंने असहयोग आंदोलन के दौरान किया है उन्होंने सही जवाब दिया है। तो जैसे ही मजहर हुल, मजहरुल हक ने दी मदरलैंड नामक अखबार का प्रकाशन कब हुआ था? तो असहयोग आंदोलन के समय हुआ था, याद रखेंगे। और डेट अगर पूछ दे तो याद रखिएगा, अगर पूछ दे तो तीस सितंबर, तीस सितंबर, याद रखिए तीस सितंबर उन्नीस सौ, उन्नीस सौ इक्कीस को, याद रखिएगा, याद रखेंगे। और ये आप जान ही रहे हैं कौन किए, है ना। चलेंगे आगे, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। बीसवां प्रश्न है, सातवाहन वंश के किस शासक के सिक्कों पर जहाज का चित्र बना हुआ था? कौन सा ऐसा शासक था जिन्होंने, ये बताइए, सातवाहन वंश के सिक्कों पर जहाज का चित्र बना हुआ था, बताएंगे। बीसवां प्रश्न का जिसने ऑप्शन नंबर ए यज्ञ श्री सतकर्णी, याद रखिएगा यज्ञ श्री सतकर्णी के जहाज सिक्के पे जहाज का चित्र बना हुआ था, याद रखेंगे, ठीक है। सातवाहन वंश का जो शासक था सतकर्णी, वो व्यापार एवं जल यात्रा का विशेष रुचि रखता था, इसलिए ऐसे सातवाहन वंश का जो अगर पूछे स्थापना कौन किया था तो सिमुक। कौन? सिमुक।
याद रखिएगा। चलिएगा, चलिए यहाँ देखिएगा इक्कीसवां प्रश्न है, सूची वन सूची टू में सम्मिलित कीजिए। नीचे दिए गए खनन क्षेत्र और खनिज संपाद। बताइएगा काला हांडी, काला हांडी जो है वहाँ क्या मिलता है? काला हांडी में हम लोग खनिज संपाद करेंगे, क्या खोजेंगे? खनन क्षेत्र है काला हांडी, बताइएगा कौन सा खनिज मिलेगा काला हांडी में? आप हमेशा काला ब्लैक बॉक्साइड, काला ब्लैक बॉक्साइड याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर वन काला हांडी बॉक्साइड याद रखिएगा, जिसमें आपका आंसर एक का तीन होगा, एक का तीन है आपका सी और डी में, ठीक है, सी और डी में थोड़े से ऊपर कर देता हूँ, ठीक है, स्पष्ट दिखेगा, सी और डी में, ठीक है, सी और डी में है, ठीक है, तो आपका ए और बी कट गया, ठीक है, क्लियर, समाप्त कर देते हैं। तो बताइए ए का आपका तीन हो गया, ठीक है। जा, जावर, जावर जो है किसके लिए प्रसिद्ध है? जावर बहुत अच्छे से जानते हैं, जावर जस्ता और सीसा, जस्ता और सीसा याद रखिएगा, एक चार, जिसमें चार है तो ऑप्शन नंबर सी ही तो है, इसमें और कोई सो बनता नहीं है मेरे दोस्त। अब मिला देते हैं, तीन का एक कोलार सोन, कोलार जैसे ही के जी एफ याद कर लीजिए, ठीक है, के जी एफ में है कोलार हो गया, मोसाम्बिन तांबा, बस खत्म, ठीक है, क्लियर। चलेंगे आगे की ओर बढ़ेंगे। चलिएगा बाईसवां प्रश्न का जवाब दीजिए, निम्नलिखित में से कौन मानव भूगोल का जन्मदाता कहा जाता है? बताइएगा, निम्न में से कौन सा मानव भूगोल का जन्मदाता कहा जाता है मेरे दोस्त? मानव भूगोल का जन्मदाता कहा जाता है। चौवालीस मतलब बाईसवां प्रश्न का जवाब देंगे, बाईसवां प्रश्न का जवाब दीजिए तो ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा, फिर फ्रेडरी रेट जेल याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी है, याद रखेंगे। तेईसवां प्रश्न का जवाब देंगे, ठीक है, तेईसवां प्रश्न का जवाब देंगे, अधोलिखित सागरों में से किसमें तटरेखा नहीं है? बताएंगे मेरे दोस्त। आप ये दस प्रैक्टिस मैं करवा चुका हूँ, अभी तक आप दस प्रैक्टिस को फुल वाचिंग नहीं किए, मतलब इतने लोग हैं सब्सक्राइबर और आप नहीं देखे हैं तो थोड़ा सा मन उदास हो जाता है। तो ग्यारहवां प्रश्न तो कर रहा हूँ क्योंकि मैं नहीं छोड़ सकता, क्योंकि मुझसे और भी लोग हैं, चार लाइक करें या पाँच लाइक करें या जो देख रहे हैं उन्हें तो छोड़ नहीं सकते, क्योंकि वो हम पे भरोसा जताएं तो हम भरोसा तोड़ने नहीं देंगे। तो थैंक यू, और जो सपोर्ट कर रहे हैं और जो सपोर्ट करेंगे उनके लिए भी थैंक यू। तो प्लीज़ जितने भी हैं वो भी तो वाचिंग कर लें। और दस प्रैक्टिस सेट मैं चला चुका हूँ, ग्यारहवां प्रैक्टिस सेट है, एडुटेरिया का ख़त्म होने वाला है, खान सर का बुक लेने जाता हूँ। तो आप सपोर्ट करेंगे तभी हिम्मत बढ़ती है, तो प्लीज़ सपोर्ट करें। बताइए अधोलिखित सागरों में किससे किसमें तटरेखा नहीं है?
बताइएगा। तेईसवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी जिन्होंने दिया है उन्होंने सही जवाब दिया है, सार गैसो सागर। याद रखेंगे सार गैसो सागर, या जवाब दीजिएगा। ठीक है, आगे चलेंगे। चौबीसवां प्रश्न का जवाब दीजिए, किस चट्टान में जीवाश्म पाए जाते हैं? किस चट्टान में जो है जीवाश्म पाया जाता है? चौबीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। तो याद रखिए ऑप्शन नंबर बी अवसादी, याद रखेंगे अवसादी पाया जाता है, याद रखेंगे। ठीक है, आगे की ओर चलेंगे। पच्चीसवां प्रश्न बताइए, काजीरंगा नेशनल पार्क स्थित है। बताइएगा काजीरंगा नेशनल पार्क स्थित है कहाँ है, बताइएगा मेरे दोस्त। तो काजीरंगा अगर नेशनल पार्क की बात करें तो मैंने अभी जस्ट आपको पढ़ाया है आपको सार संग्रह प्रीवियस ईयर, याद होगा, अगर वीडियो देखे होंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। उसमें पूछा था कहाँ है काजीरंगा, तो असम में है ना जी। अब असम में क्या पूछा था हम लोग से कि एक सिंह वाला गेंडा असम में पाया जाता है, तो बताइए काजीरंगा कहाँ पाया जाता है? असम में। आंसर क्लियर हुआ, समझ में आया क्या कैसे क्वेश्चन बनता है, है ना। बस क्वेश्चन को नया करके देता है, सोचता है कि पुराने वाला तो पढ़ के आएगा तो थोड़ा नया, इसीलिए आसपास की जानकारी, इसलिए मैं कहता हूँ कि MCQ करें मेरे दोस्त। पढ़ने का वक्त अब खत्म हो गया, पढ़ लिए बहुत पढ़ लिए, MCQ की तरह ही नॉलेज लीजिए, MCQ से जो एक्स्ट्रा बनता है उससे लीजिए। निम्नलिखित में से कौन सी MCQ वन लाइनर, बस इतना ही पकड़िए, एग्जाम क्रैक हो जाएगा। और ज़्यादा डिटेल के मन है तो यूट्यूब है, बहुत सारे टीचर हैं, उनसे पढ़ लीजिए। निम्नलिखित में से कौन सी नदी भूमध्य रेखा को दो बार काटती है? कौन सी ऐसी नदी है जो भूमध्य रेखा को दो बार काटती है? बता सकते हैं। छब्बीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। तो जिन्होंने जायर, जायर का नाम लिया उन्होंने सही जवाब दिया है। या देखिएगा ऑप्शन नंबर सी, या देखिएगा दो बार काटती है। और इसे कांगो नदी भी कहते हैं, कांगो नदी भी कहते हैं। या देखिए जायर को कांगो नदी के भी नाम से जाना जाता है मेरे दोस्त, कांगो नदी के नाम से भी जाना जाता है। यह एक प्रमुख जो है अफ्रीका नदी है। या देखिए अफ्रीका की एक प्रमुख नदी है। याद रखिएगा नील नदी के बाद अफ्रीका की सबसे लंबी नदी आती है, मतलब दूसरी एक तरह से कहिए आती है। लगभग इसका 40 लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ जायर, कांगो नदी कहिए जायर। लिम्पोपो नदी जो है मकर रेखा को दो बार काटती है। अगर लिम्पोपो अगर आएगा, जैसे भूमध्य रेखा को दो बार काटने वाली कौन है तो जायर। और लिम्पोपो नदी की अगर बात करेंगे तो मकर रेखा को दो बार काटती है। बस याद रखिएगा, कर्क रेखा मकर रेखा है ना, तो समझ गए। एक्स्ट्रा मैंने दे दिया। कौन सी नदी जो है कश्मीर घाटी में बहती है? कौन सी नदी जो है कश्मीर घाटी में बहती है? तो आप जानते हैं कश्मीर घाटी में बहने वाली जो नदी है वो है झेलम। हमारा झेलम नदी है, याद रखेंगे, ठीक है, झेलम नदी है जो कि कश्मीर के वहाँ बहती है। यह नदी जो है आपका झेलम जो नदी है पीर पंजाल रेंज में उत्तरी ढलान के उत्तरी पश्चिम क्षेत्र में बहती है मेरे दोस्त। और श्रीनगर के में जो बुलकर झील है श्रीनगर का, उसमें जाकर मिलती है, एक तरह से झील तक जाती है, बुलकर झील में जाके उसका पानी मिलता है। इतना डिटेल बहुत है।
चलेंगे अट्ठाईसवां प्रश्न बताइए, कौन सी नहर जो है प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है? कौन सा ऐसा महासागर है जो कि प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है? अट्ठाईसवां प्रश्न का जवाब देंगे। तो जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी दिया है पनामा, उन्होंने सही जवाब दिया है। ठीक है, जिन्होंने ऑप्शन नंबर पनामा दिया है, याद रखिएगा प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ने वाली जो नदी है वो है आपका पनामा न, जो है नहर कहिए जो कहिए। यह एक मानव निर्मित है, मानव, ठीक है, ये मानव निर्मित एक तरह से मानते हैं एक जलमार्ग है, याद रखेंगे। यह नहर की कुल लंबाई का 82 किमी है, याद रखिएगा। अगर चौड़ाई में पूछे तो 90 मीटर है और गहराई में पूछे तो 12 मीटर है, याद रखिएगा। ठीक है, इसका उद्घाटन अगर पूछे तो 1914 में हुआ था, याद रखिएगा। और डिटेल भी है, मतलब 15 अगस्त 1914 में हुआ था पनामा नहर का। ठीक है, आगे चलेंगे, ये डिटेल जरूरी था इसलिए मैंने बता दिया। उनतीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी एक संस्था विदेशी वाणिज्य उधार को नियमित करती है? वाणिज्य उधार को नियमित करती है, ठीक है, बताइएगा उनतीसवां प्रश्न को। तो जिन्होंने भारतीय रिजर्व बैंक को टिक लगाया उन्होंने सही जवाब लगाया आरबीआई। ठीक है, चलिए तीसवां प्रश्न का जवाब देंगे, बताइए तीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। तो भारत में सेवा कर किसकी सिफारिश से लागू हुआ? बताइएगा, भारत में सेवा कर जो है किसकी सिफारिश से लागू हुआ, ये बताइएगा, जवाब दीजिएगा। तीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी दिया है राजा, राजा जे चेलिया समिति, याद रखिए राजा जे चेलिया समिति के द्वारा यह भारत की सेवा कर जो है सिफारिश चालू होती है, समिति के तहत सिफारिश लागू हुआ है। याद रखेंगे कब हुआ है, डेट आप जानते हैं, उन्नीस सौ चौरानवे से पंचानवे के लमसम में हुआ था, याद रखेंगे। चलेगा, विकास के मानवीय जो है पक्ष पर, विकास के मानवीय पक्ष पर निम्नलिखित में से किस एक ने सबसे पहले ध्यान केंद्रित किया? बताइएगा किसने सबसे पहले ध्यान केंद्रित किया है। इकतीसवां प्रश्न का जवाब देंगे, बताइएगा इकतीसवां प्रश्न का जवाब दीजिएगा, आपके सामने चार ऑप्शन हैं, जवाब देंगे। तो जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए संयुक्त राष्ट्र संघ कार्यक्रम बताया, विकास कार्यक्रम बताया, उन्होंने सही जवाब दिया है। याद रखेंगे यूएनडीपी कहते हैं, यूएनडीपी, ठीक है, यूएनडीपी भी इसे कहते हैं, संयुक्त राष्ट्र जो है विकास। चलेगा, बत्तीसवां प्रश्न है, बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? बंधुआ मजदूर अधिनियम जो है किस वर्ष पारित किया गया है, मतलब उन्मूलन मतलब हटाने के लिए, बताइएगा बंधुआ मजदूर। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ छिहत्तर, याद रखेंगे उन्नीस सौ छिहत्तर जो है बंधुआ मजदूर को जो है पारित किया गया था। याद रखिए बंधुआ मजदूर में जो व्यक्ति निश्चित समय तक सेवा देते, देने के लिए बाध्य थे उसे हटा दिया गया था, याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं, ज़्यादा डिटेल बाद में।
चलेगा तैंतीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन निर-, निर्धनता के लिए उत्तरदायी नहीं है? निर्धनता के लिए उत्तरदायी कौन नहीं है बताइएगा, बताइएगा। तैंतीसवां प्रश्न का जवाब दीजिएगा मेरे दोस्त। जिन्होंने ऑप्शन नंबर डी दिया है बढ़ती निवेश दर, उन्होंने सही जवाब दिया है। ठीक है, बढ़ती निवेश दर जिन्होंने जवाब दिया उन्होंने सही जवाब दिया है। याद रखिएगा चौंतीसवां प्रश्न का जवाब देंगे, निम्नलिखित में से कौन सी एक सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी गणना करने के लिए विधि नहीं है? विधि नहीं है, कौन सी ऐसे है जीडीपी गणना करने के लिए विधि नहीं है, उस विधि का नाम बताइए जिसमें नहीं है। तो याद देखिए जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी हास हास समान लागत विधि जो है नहीं है, नहीं तो उत्पाद विधि, आय विधि और व्यय विधि होता है, यह ध्यान रखिएगा। चलिएगा थोड़े से इसे स्मॉल, चलिए बताइएगा, नकल आरक्षित अनुपात को कम करने के, कम करने से अर्थव्यवस्था पर इसका निम्नलिखित प्रभाव पड़ेगा। क्या प्रभाव पड़ेगा मेरे दोस्त, ये बताइए, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। क्या प्रभाव पड़ेगा ये बताइए। आपके सामने चार ऑप्शन है, तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी जिन्होंने जवाब दिया उन्होंने सही जवाब दिया है। याद रखेंगे ऑप्शन नंबर सी, मतलब एक तो सही है, दो भी सही है आपका। बैंकों के पास अधिक तरलता लाभ होगा, याद, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए। दो भी अर्थव्यवस्था में निवेश वृद्धि देखने को मिलेगा, यह भी सही है। ऑप्शन नंबर थ्री अर्थव्यवस्था में मुद्रा, मुद्रा जो है याद देखिए मुद्रा पूर्ति बढ़ सकती है, एकदम सही है। चौथा भी है वास्तविक निवेश दर में गिरावट आ सकती है, ये भी चारों ऑप्शन सही है। ठीक है, आगे की ओर चलेंगे। ठीक है, आगे की ओर चलेंगे। बताइएगा छत्तीसवां प्रश्न है कि द बिहार हेराल्ड समाचार जो है समाचार को किस वर्ष प्रकाशित किया गया है? देखिए ये क्वेश्चन दोबारा पूछ दिया, बताइए छत्तीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। छत्तीसवां प्रश्न का जवाब देंगे मेरे दोस्त। छत्तीसवां प्रश्न आपने याद रखिए अठारह सौ पचहत्तर लिखे होंगे, उन्होंने सही जवाब दिया है। याद रखिएगा हेराल्ड जो है साप्ताहिक एक आता था, वो जो है अंग्रेजी अखबार था एक तरह से, याद रखिए प्रथम अंग्रेजी अखबार था बिहार के लिए। और गुरु प्रसाद सेन ने, मतलब प्रसाद जी ने किए थे इसका प्रकाशन। चलिएगा सैंतीसवां प्रश्न, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में वन प्रतिशत क्या है? बताइएगा वन प्रतिशत क्या है। सैंतीसवां प्रश्न का जवाब दिया, जिन्होंने सात दशमलव आठ चार प्रतिशत दिया उन्होंने सही जवाब दिया है। ठीक है, बताइएगा आगे की ओर आंसर बताइएगा। अड़तीसवां प्रश्न, शराब पर व्यवस्था चेतावनी लागू करने वाला पहला देश कौन सा है? बताइएगा पहला देश कौन सा है ये बताइएगा। अड़तीसवां प्रश्न का जवाब देंगे तो जिन्होंने ऑप्शन नंबर डी दिया है आयरलैंड, उन्होंने सही जवाब दिया है। ठीक है, आगे की ओर चलेंगे मेरे दोस्त। उनचालीसवां प्रश्न बताइए कि हाल ही में, हाल ही के दिनों में चर्चा में रहा hall hallmarks unique identification H U I D number में कुल कितने अंक हैं? बताइएगा एच यू आई डी में कितने नंबर हैं मेरे दोस्त? उनचालीसवां प्रश्न का जवाब जिन्होंने दिया है, छः दिया है, उन्होंने सही जवाब दिया है मेरे दोस्त। चालीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। चालीसवां प्रश्न का जवाब दीजिए कि प्रति वर्ष प्रति वर्ष विश्व सतत परिवहन दिवस कब मनाया जाता है? सूचांक से है क्वेश्चन, मैंने सूचांक से करवाया है, पूरा नहीं करवाया, लेकिन पीडीएफ पूरा दे दूँगा, दे दिया हूँ मैं। तो ऑप्शन नंबर सी 26 नवंबर याद रखिए, 26 नवंबर डेट याद रखिए, 26 नवंबर बताइएगा। आगे चलेंगे, इकतालीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। इकतालीसवां प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचांक, देखिए पूछ दिया 2023 में भारत का स्थान क्या है। आप मेरे करंट अफेयर को नहीं देखते होंगे, लेकिन आप सेट प्रैक्टिस मारिए और उसके बाद मेरा जाके करंट अफेयर देखिए, आपको हर क्वेश्चन मिलेगा, तब समझ में आएगा कि मैं मेहनत करता हूँ कि नहीं आपके लिए स्पेशली। ऑप्शन नंबर डी 42, क्योंकि मैं नहीं चाहता, मैंने जब बोला है कि बीपीएससी का जीके मुझे बिहार एसएससी का जीके करवाना है, उसमें बिहार एसआई भी अगर सम्मिलित हो जाएगा उसका भी रिजल्ट होगा, ये मैं कह चुका हूँ। तो आप समझ जाइए कि मैं कहाँ कहाँ से सर्च करके लाया हूँ क्वेश्चन। तो याद रखिएगा अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचांक 2023 में भारत का स्थान बयालीसवां है, ये ध्यान रखेंगे और याद रखेंगे ये 2023 का है। चलिएगा बयालीसवां प्रश्न का जवाब दिया, shaping shaping a future of rights, ठीक है, विषय के साथ कौन सा दिवस 2023 में मनाया गया? बताइएगा, 2023 में मनाया गया है। बयालीसवां प्रश्न का जवाब देंगे, बताइएगा बयालीसवां प्रश्न का जवाब देंगे जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। बताइएगा कौन से अनुच्छेद में आता है प्रेस दिवस? मैंने बताया है, प्रेस आता है। बताइए ऑपरेशन मेघ चक्र निम्नलिखित में से किसके द्वारा चलाया गया? बताइएगा, बताएंगे आपके सामने है ऑपरेशन मेघ चक्र जो है निम्नलिखित में से किसके द्वारा चलाया गया? तैंतालीसवां प्रश्न का जवाब दीजिएगा, सीबीआई के द्वारा चलाया गया था मेघ चक्र, याद रखेंगे, ठीक है। चौवालीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। चौवालीसवां प्रश्न है बजट 2023 और 24 के तहत शिक्षा पर कितना व्यय करने का योजना बनाया गया है? एडुटेरिया के तहत आपको आंसर है, इसका आंसर एडुटेरिया के तहत अगर देखा जाए तो ये चौवालीस है, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा one one two eight nine nine crore, याद रखिएगा one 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 two eight nine nine crore याद रखेंगे। चलिएगा एडुटेरिया के तहत ये आंकड़े हैं, याद रखेंगे। चौवालीसवां प्रश्न, पैंतालीसवां बताइए, टाइम्स पत्रिका सूची जो है 2023 के तहत किस अभिनेता को शामिल किया गया है? किस अभिनेता को शामिल किया गया है टाइम्स पत्रिका सूची 2023 के तहत? बताइएगा। तो याद रखिएगा शाहरुख खान को किया गया है, याद रखेंगे शाहरुख खान को इसमें सम्मिलित किया गया है। चलिएगा छियालीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। छियालीसवां प्रश्न का जवाब दीजिए कि छियालीसवां प्रश्न है कि हाल ही में तारिक हाल ही में तारिक फतेह का निधन हो गया है, उस उनका संबंध किस क्षेत्र से था? बताइएगा उनका संबंध जो है किस क्षेत्र से था ये बताएंगे। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए लेखक थी, याद रखिएगा लेखिका थी और वो तारिक फतेह चले गए थे। चलिएगा ग्यारह सैंतालीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। केंद्र सरकार द्वारा कूनो राष्ट्रीय उद्यान में कितने दक्षिण अफ्रीकी चीतों को लाए जाने की योजना बनाई गई है? बताइएगा कूनो राष्ट्रीय उद्यान में, बताइएगा कितने राष्ट्र मतलब मतलब बताइए चीते को लाने की योजना बनाई गई है? तो बारह। यहाँ देखेंगे ऑप्शन नंबर सी जिन्होंने दिया है उन्होंने जवाब सही दिया है। यहाँ देखिए कूनो राष्ट्रीय उद्यान है कहाँ ये बताइएगा, मध्य प्रदेश में है, कहाँ है, गुजरात में है, कहाँ है, जवाब दीजिए, बताइएगा मेरे दोस्त। तो दक्षिण अफ्रीका के बारह चीतों से कूनो राष्ट्रीय उद्यान में लाने की बात की गई है। याद रखिएगा दक्षिण अफ्रीका से। बताइएगा पहला बौद्धिक जो है पहला वैश्विक बौद्धिक शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? देखिए दोबारा क्वेश्चन पूछा है 48 का नई दिल्ली, याद रखिएगा, ठीक है, नई दिल्ली। चलेंगे उनचासवां प्रश्न का जवाब देंगे। बताइएगा प्रथम पुस्तक कथकली डांस थिएटर पुस्तक के लेखक कौन है? कथकली डांस थिएटर के लेखक जो डांस कथक थिएटर का पुस्तक के लेखक कौन है? तो याद रखिए के के गोपाल कृष्णन, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी जिन्होंने जवाब दिया के के गोपाल कृष्णन ने, याद रखिएगा इन्होंने लिखा था, याद रखिएगा। चलिएगा पचासवां प्रश्न और आज के लिए जीके का ही अंतर रखते हैं। पच्चीस साइंस आपका प्रैक्टिस सेट छः और प्रैक्टिस सेट आप इलेवन का मिलाकर मैं कर दूंगा, ठीक है, क्योंकि मंगलयान टू। चलिए प्रश्न है पचासवां का क्लियर करिए और नेक्स्ट में डाल दूंगा। चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं, क्योंकि जब तक आप लोग वीडियो को अच्छे से नहीं देखते हैं तो मुझे उत्साह नहीं आता मेरे दोस्त। मंगलयान टू किस वर्ष तक प्रक्षेपित करने का लक्ष्य रखा गया है? क्योंकि देखिए जो लाइक कर रहे हैं सब्सक्राइब कर रहे हैं उनके लिए तो मैं वीडियो बनाऊंगा ही, ये तो फिक्स है, क्योंकि मुझे भी वो मुझ पर भरोसा किए हैं तो मैं भरोसा तोड़ूंगा नहीं। लेकिन और भी से रिक्वेस्ट है मुझे कि आप लोग भी देखें, वॉचिंग करें और देखें, तो अच्छा लगता है बनाने में भी और सेट प्रैक्टिस कराने में भी। बताइएगा पचासवां प्रश्न का आंसर का जवाब दीजिए। तो ऑप्शन नंबर ए 2024, याद रखिएगा 2024। ठीक है, आज के लिए इतना ही रखते हैं। जय हिंद, जय भारत। और ये इसरो के द्वारा किया जाएगा, ठीक है, इसरो के, इसरो के द्वारा, ठीक है। चलिए जय हिंद, जय भारत। अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक कीजिए। छठे का 25 क्वेश्चन और इसका दोनों का 25 क्वेश्चन मैं करवा दूंगा, आज या कल तक अपलोड कर दूंगा साइंस का स्पेशली। ओके, तो अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक कीजिएगा।